साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा है कार्तिक पूर्णिमा और वह पड़ने जा रही है सोमवार को। आप सभी को खूब सारी शुभकामनाएं। सभी देवी देवता जीवन में खुशियों के भंडार भरे, यही प्रार्थना करते हैं। इस वीडियो में आपको गुरुजी द्वारा बताए गए आटे के दीपक का उपाय विशेष तौर पर बतलाना समझाना चाहूँगी, जो कि भाग्य को प्रबल करेगा। तीन सौ पैंसठ बाती के दीपदान को भी आप सभी इस दिन कर सकते हैं, क्योंकि यह इस महीने का अंतिम दिन है जो कि भाग्य को प्रबल करने के लिए है और जीवन में सब कार्य इससे सिद्ध हो जाएंगे और संपूर्ण कार्तिक माह के दीपदान का आपको फल प्राप्त होगा। कैसे करना है, कब करना है, ध्यान से सुनिए। उससे पहले गुरुजी का एक सर्वश्रेष्ठ उपाय आपको बता दूं, जो कि गुरुवार गुरुजी ने उनकी जो इससे पहले कार्तिक माह शुरू हुआ था तब उन्होंने इस कथा में अपना यह विशेष उपाय बताया था, जो कि कार्तिक माह के सोमवार, किसी भी सोमवार को आप कर सकते हैं। सबसे सुंदर सोमवार है पूर्णमासी के दिन का, तो आप व्रत करें या नहीं कर पाएँ कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप एक शमी पत्र और एक बेलपत्र लेकर घर के मंदिर में शिवलिंग विराजमान है या शिव मंदिर में लेकर चले जाएं। Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें, एक जल का लोटा ले जाएं, एक दीपक लगाएं। सबसे पहले जलाभिषेक इत्यादि शिवलिंग पर करें। फिर जो आप एक शमी पत्र लेकर गए हैं और एक बेलपत्र लेकर गए हैं, अपनी मनौती कहते हुए जो भी पीड़ा कष्ट है, जो भी परेशानी है, अभी तक नहीं किया है या अभी कर लिया है तो भी इस अंतिम सोमवार पर करने का प्रयत्न करें। किसी भी मन की कामना के लिए यह उपाय किया जा सकता है। एक शमी पत्र, एक बेलपत्र परिपूर्ण होना चाहिए, कटा फटा टूटा फूटा ना हो, इस बात का ध्यान रखते हुए आप सभी को यह एक शमी पत्र, एक बेलपत्र विशेष तौर पर, अ, शिवलिंग पर किस स्थान पर समर्पित करना है, ध्यान से सुनिए। जो बेलपत्र है, अब शिव मंदिर में सबसे पहले जलाभिषेक होगा। उपाय करने के लिए सबसे अच्छा होता है कि दीपक प्रज्वलित कर लिया जाए। दीपक हमारी पूजा पाठ उपाय का साक्षी होता है, तो दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। साथ के साथ आप सभी आवश्यक रूप से विशेष तौर पर जो शमी पत्र है उसे शिवलिंग पर समर्पित करेंगे और जो बेलपत्र है ना, वह शिवलिंग पर पूर्ण रूप से जो जहाँ से शिवलिंग है, अर्थात जो तीन पत्तियां होंगी वह नीचे की ओर होंगी जहाँ से जल प्रवाहित होता है, और जो डंडी है वह ऊपर की ओर होगी, इस बात का ध्यान रखें। ठीक इसी तरह से आपको शिवलिंग पर जो शमी पत्र है वह भी समर्पित करनी है। जो तीनों भाग होंगे शमी पत्र के वह आगे की तरफ होने चाहिए, जो डंडी होगी वह जो है, अ, उससे ऊपर की ओर होनी चाहिए, जैसा स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। ठीक इसी विधि से आपको करना है। तो प्रथम उपाय यह हो गया जो आपको करना है। पावन पवित्र सोमवारी पूर्णिमा के दिन भाग्य खुलेंगे और दुर्भाग्य दूर होगा। यह बात हो गई प्रथम उपाय की। दूसरा उपाय गुरुजी कहते हैं, जब कार्तिक पूर्णिमा का दिन होता है, प्रत्येक महिला पुरुष कार्तिक माह के पावन पवित्र दिन पर किसी घाट पर स्नान इत्यादि करने जाते हैं।
साथ के साथ वहाँ आटे का दीपक लगाते हैं। आप अगर गुरुजी की कथा सुनते हैं, उनके उपाय सुनते हैं, तो ज़रूर आपने सुना होगा गुरुजी कहते हैं वहाँ आटे का दीपक लगाएं। आटे के दीपक में आप सभी इस बात का ध्यान रखें कि आटे के दीपक में जब भी लगाएं, जितनी भी बत्तियां लगाएं या जितने भी दीपक लगाएं, वह चारों दिशाओं की ओर होने चाहिए। तो यह तो संभव नहीं है, जैसा मैं सुन रही थी गुरुजी के शॉर्ट वीडियो में, तो उसमें यह बताया गया है स्वयं गुरुजी के मुँह से। तो आप सभी जो भी आटे के दीपक बनाएं, एक का मुख पूर्व दिशा की ओर रखें, एक का मुख दक्षिण दिशा की ओर रखें, एक उत्तर की दिशा की ओर रखें, एक पश्चिम, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, इन चार दिशाओं की ओर चार दीपक रखें घाट पर, अर्थात आप जहाँ भी पानी की दिशा की ओर मुख करने, जो दीपदान करने जा रहे हैं। आप इस वीडियो को गुरुजी के मुख से भी सुन सकते हैं। घाट पर जाते हैं तो अति उत्तम है, परंतु ऐसा संभव नहीं है। इन दिनों हम घर पर रहने लगे हैं, खासतौर पर पवित्र नदी इत्यादि बहुत दूर रहने लगे हैं शहरों से, शहरों में रहने लगे हैं, कहने का अर्थ है। तो आप सभी क्या करें कि ऐसा न कर पाने की स्थिति में शिव मंदिर में भी देखिए, न जा पाने की स्थिति में, न कर पाने की स्थिति में शिव मंदिर में भी करना बहुत श्रेष्ठ उपाय माना जाएगा। शिव मंदिर में चार बत्तियां ले जाएं, पवित्र नदी घाट का स्मरण करें, ध्यान करें, ऐसा भाव करें कि हे प्रभु मैं पवित्र नदी पर दीपदान करने जा रही हूँ, ऐसा कहते हुए चार दीपक लेके जाएं और पूर्व उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम की ओर चार दिशाओं की ओर अलग अलग जो दीपक है वह चार दिशाओं की ओर आप लगा दें, ताकि आपको घाट पर ही दीपदान का फल प्राप्त हो। ऐसा ना कर पाए तो चारों दिशाओं के निमित्त जो है चार दीपक आप अपने घर के मुख्य द्वार पर भी लगा सकते हैं। यह उपाय आपके भाग्य को प्रबल करेगा और चौहों दिशाओं से देवी देवता पितृ इष्ट और माँ लक्ष्मी श्री हरि विष्णु प्रसन्न होंगे और खुशियों के भंडार भरेंगे। चौहों दिशाओं में दीपक, जैसे चार मुखा दीपक भी कहा जाता है, आपने सुना होगा, यह वही दीपक है जो भंडार भर देगा। परंतु इसमें गुरुजी ने यह बात विशेष कही है कि अलग अलग जो दीपदान करें तो वह चारों दिशाओं की ओर होने चाहिए। इस उपाय को आप गुरुजी के मुख से सुनकर पूर्ण रूप से सत्य पाएंगे। तो कर कर देखिएगा, लाभ मिलना ही है। अब कार्तिक माह का पावन पवित्र दिन है, अंतिम दिन है। तीन सौ पैंसठ बाती या एक सौ आठ बाती के दीपदान को करने का प्रयत्न करें। साथ ही सोमवार का पावन पवित्र दिन है, खूब सुंदर तरीके से आप एक सफ़ेद फूल शिव मंदिर में ले जाएं और पांच बेलपत्र ले जाने का प्रयत्न करें। आप सभी शिवलिंग पर पांच बेलपत्र किन स्थानों पर समर्पित करें, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले जो पात्र ले जा रहे हैं, कच्चा दूध उसमें मिलाएं, क्योंकि दूध और सफ़ेद वस्तु चावल इत्यादि जो हो गए वह सफ़ेद रंग की धातु सोमवार को बहुत अधिक प्रिय है महादेव को। साथ ही चंद्रमा मन का कारक है, उनकी यह धातु मानी जाती है। सबसे पहले कच्चा दूध मिश्रित जल शिवलिंग पर किसी भी षडाक्षर मंत्र, पंचाक्षर मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए शिवलिंग पर समर्पित करें। फिर सफ़ेद फूल आपकी इच्छा है, सामर्थ्य, आप कितना समर्पित करना चाहते हैं, समर्पित करने का प्रयत्न करें। साथ के साथ आप सभी आवश्यक रूप से जो पांच बेलपत्र ले गए हैं ना, पांच स्थानों पर समर्पित करें। आप इस उपाय को इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसा कि हम सभी नियमबद्ध तरीके से पांच स्थानों पर तो जल चढ़ाते ही हैं। गणेश जी, माता अशोक सुंदरी, कार्तिकेय जी भगवान, माता रानी के हस्त कमल से शिवलिंग पर पांच स्थान पर जल और पांच स्थान पर, इन्हीं पांच स्थानों पर आपको बेलपत्र भी अपनी मनोकामना कहते हुए समर्पित करने हैं। और सफ़ेद फूल तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर चढ़ाना ही चाहिए, इससे भी भाग्य प्रबल होता है, रोग दोष कष्ट भी कट जाते हैं। कर कर देखिए, रात्रि को दिन भर में कभी भी उपाय सिद्ध होगा। चार पहर महादेव का जलाभिषेक किया जाता है। कच्चा दूध जो है समर्पित करने से महादेव बहुत प्रसन्न होते हैं, संतान संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। कर कर देखिएगा, लाभ मिलेगा। साथ ही आप सभी इस दिन पीपल वृक्ष की विशेष पूजा करें। श्री कृष्ण भगवान स्वयं कहते हैं, वृक्षों में मैं पीपल हूँ। खूब सुंदर भाव से कार्तिक माह का पूर्ण फल प्राप्त हो, इसके लिए विशेष पूजन अर्चन आप सभी जो है पीपल वृक्ष का करें। पीपल वृक्ष की जड़ में कच्चा दूध समर्पित करें, काले तिल समर्पित करें। संभव हो तो 108 की संख्या में या 8 की संख्या में आप कच्चा सूत लेकर परिक्रमा भी कर सकते हैं, लाभ ही लाभ मिलेगा। कार्तिक माह के अंतिम दिन में, जैसा कि गुरुजी ने शुरू में ही कथा में बताया था, आप सभी को बट वृक्ष, पीपल वृक्ष, शमी वृक्ष, बेल पत्र और आंवला, इन स्थानों पर दीपदान करना है। महादेव के मंदिर में, माँ तुलसी के निमित्त घर के मंदिर में, पितरों के लिए खूब खूब दीपदान करने का प्रयत्न करें। किसी पवित्र नदी में डुबकी लगा सके तो श्रेष्ठ है, नहीं तो घर पर ही गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करें और खूब सुंदर भाव से आप सभी विशेष तौर पर जितना संभव हो घर के दरवाजे आकाश दीपदान का प्रयत्न करें, भाग्य खुलेंगे। यह दिन साधारण नहीं है। इस दिन आप सभी एक ब्राह्मण को घर पर बुलाकर भोजन भी जरूर से करवाएं, नहीं तो सूखे स्वरूप में भी आप उन्हें सूखी वस्तु, अनाज इत्यादि दान कर सकते हैं। सर्दियों का आगमन हो गया है दोस्तों, किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को गर्म जो गर्म कपड़े होते हैं ना, उनका भी दान करें, भाग्य प्रबल होंगे। हर हर महादेव।